अच्छा माइक ले लिया, अच्छा लैपटॉप ले लिया, अच्छा कैमरा ले लिया, अच्छा लाइट ले लिया, अच्छा स्टैंड ले लिया, फिर भी वीडियो अच्छी नहीं बनती। Powerful audio make powerful video. तो आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं, जब तक आपकी वीडियो का ऑडियो अच्छा नहीं होगा तब तक आपका वीडियो प्रॉपर नहीं माना जाएगा। किसी पॉइंट को यानी किसी टॉपिक को आप डिफाइन कर रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो, तो ऐसे में क्या होगा कि आपके बीच में अगर नॉइज़ कोई आ जाती है, कोई बंदा बोल देता है या फिर बाइक जाने लगती है, तो ऐसे में क्या होगा कि आपका जो व्यूअर होगा वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से आपकी वीडियो होती है, किसी चीज़ को आप एक्सप्लेन करते हो, उसमें अगर बीच में नॉइज़ होती है तो आपका व्यूअर डिस्ट्रैक्ट होता है, वो आपकी वीडियो को छोड़ के ही नहीं जाता, डिसलाइक मार के जाता है। अपनी ऑडियो से हमें नॉइज़ को कैसे गायब करना है ये हम आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, बट आज के इस पूरे प्रोसेस में अपने लैपटॉप की यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि जितना अच्छा ऑडियो हम लैपटॉप से बना सकते हैं mobile फ़ोन से उतना अच्छा करना पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर आपके पास में लैपटॉप नहीं है तो mobile फ़ोन से भी ऑडियो को सही किया जा सकता है। उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है वेबपैड। अगर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे तो इसका ट्यूटोरियल मैंने पहले ही बना दिया है, उसको आप जाकर देख लो, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। तो लैपटॉप में हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है Audacity. तो Audacity आपको ओपन कर लेना है। अब हम अपना काम स्टार्ट करते हैं।
सो इस तरीके से आपको स्टार्टिंग के तकरीबन चार से पाँच सेकंड तक आपको कुछ भी नहीं बोलना है। इससे क्या होगा कि मतलब आपको बाद में ये फाइंड करने में आसानी होगी कि आपकी पूरी ऑडियो में से कौन सी नॉइज़ को रिमूव करना है। तो ये पार्ट आपको कम से कम दस सेकंड तक कुछ भी नहीं बोलना है, ठीक है। जो एक्चुअल नॉइज़ होगी वो रिकॉर्ड हो जाएगी, उसके बाद में हम इसे रिमूव करेंगे। तो सिंपल हमें थोड़ा सा यहाँ पर इस पार्ट को सिलेक्ट करना है, उसके बाद इफेक्ट में जाना है, यहाँ पर आपको नॉइज़ रिडक्शन का ऑप्शन मिलता है, गेट नॉइज़ पे क्लिक करना है। और अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस ए करके पूरी ऑडियो को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हमें इफेक्ट में दोबारा जाना है, यहाँ पर नॉइज़ रिडक्शन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर हमें ये सेटिंग्स करनी है। इसे अगर आपकी वीडियो में ऑडियो में ज़्यादा नॉइज़ है तो इसे आप बढ़ा सकते हो, अगर नॉर्मल है तो इसे 10 या 12 पर आपको रखना है, ठीक है। अभी हम इसे रिड्यूस कर देते हैं। सो हमारी ऑडियो से अब नॉइज़ जो है वो रिमूव हो जाएगी। उसके बाद में अब हमें ये जो खाली का बेकार वाला पार्ट है ये हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंट्रोल प्लस एक्स कर देना है। अब हमारी ऑडियो से खाली वाले पार्ट को हम कट कर चुके हैं, ठीक है। सो इसी तरीके से आपको कट कर देना है। उसके बाद में हमें दोबारा से कंट्रोल प्लस ए करके इस पूरी ऑडियो को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में इफेक्ट में जाना है। उसके बाद में हमें यहाँ पर कंप्रेसर का ऑप्शन मिलता है, इस पर हमें क्लिक करना है। सो एक बात ध्यान से सुनो कि जो जो सेटिंग्स मैं बता रहा हूँ आपको, इसको आप एक पेपर और पेन लेके नोट डाउन कर लो, क्योंकि इसी सेटिंग्स को आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो कि अगर आप चाहो तो इसमें और छेड़छाड़ करके अपनी ऑडियो के साथ में और आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हो, ठीक है।
तो उसके बाद में हम दोबारा से इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ पर आपको नीचे लिमिटर का ऑप्शन मिलता है, हमें इस पर क्लिक करना है और इसे हार्ड लिमिट पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में जो ये लिमिट टू डीबी होता है, डेसिबल होता है, इसे हमें चार से पाँच के बीच में रखना है, ठीक है। उसके बाद में हमें इसे ओके कर देना है। अब जो हमारी पीक्स वगैरह जो हमने मतलब कुछ हाई बोल दिया था उससे हमारा सब कुछ गायब हो जाएगा, सब कुछ एक लेवल सा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में दोबारा से इफेक्ट में जाना है और यहाँ से हमें फिल्टर कर ईक्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर हमें जाना है, मैनेज में जाना है। उसके बाद फैक्ट्री प्रीसेट और यहाँ पर आपको बेस बूस्ट का ऑप्शन मिलता है, बट आपको इसे कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है और इसे ओके कर देंगे। सो अब आपकी ऑडियो में देख सकते हो जान सी आ चुकी है, ठीक है। अब थोड़ी सी ऑडियो आपकी मैजिकल हो चुकी है। उसके बाद में अब यहाँ पर आपको दोबारा से इफेक्ट में जाना है, फिल्टर कर ईक्यू में जाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर मैनेज में जाना है, फैक्ट्री प्रीसेट और यहाँ पर ट्रेबल बूस्ट। अब इसे हम थोड़ा सा डाउन करेंगे, सिक्स से थोड़ा सा ऊपर और नाइन से थोड़ा सा नीचे। उसके बाद में हम इसे ओके कर देंगे। अब हमारी ऑडियो में ट्रेबल भी आ चुका है। अब हमारी ऑडियो पूरी कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अब ये जो ऑडियो है ये फाइनल ऑडियो है। अब आप सुन लो ऑडियो कैसी मैजिकल बन चुकी है। सो, आज हम अपनी ऑडियो को एकदम से चमत्कारी ऑडियो बनाने वाले हैं, तो ज़रूर से इस वीडियो को आप पूरा देखो। सो, आज की इस वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, इसी तरीके से आप अपनी ऑडियो को मैजिकल बना सकते हो। सो आई थिंक आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक कर देना और इस चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन भी प्रेस कर दो, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।